नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद कुमार CLC परिवार में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो हम लोग DIAMOND TEST SERIES का अगला पेपर हमारा सॉल्यूशन करने जा रहे हैं, दंगल 6 नंबर, ठीक है। तो इसका पार्ट फर्स्ट है हमारा, जैसे ही हमारा NEET का पैटर्न उसके अकॉर्डिंग फर्स्ट पार्ट हुआ। फर्स्ट पार्ट में सवाल नंबर दिया गया पहला वेक्टर का सवाल है बेटा। तो वेक्टर में क्या दिया गया आपको कि एक वेक्टर है ए और बी, ये दो वेक्टर दिए गए and the vector having the same magnitude as B. Vector का मैग्नीट्यूड तो किस, एक ऐसा वेक्टर निकालना है बेटा, जब भी आप वेक्टर निकालते हो कभी भी तो वेक्टर को क्या लिखा करेंगे हम लोग, वेक्टर को लिखेंगे मैग्नीट्यूड इनटू डायरेक्शन लिखा करेंगे। कोई भी नया वेक्टर निकालना है तो magnitude is equal to B, B का तो मैग्नीट्यूड निकालना है बेटा, तो बी का मैग्नीट्यूड क्या लिखा जाएगा, under root of seven square plus twenty four का स्क्वायर हो गया। ये तो हमारा बी का magnitude and parallel to A, और ए की क्या निकालनी बेटा अपन को, डायरेक्शन निकालनी है। तो हम ये कह सकते हैं भाई मैग्नीट्यूड तो लिख दिया हमने सेवन स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर इंटू डायरेक्शन। डायरेक्शन का मतलब क्या होगा, इसका यूनिट वेक्टर निकालना है बेटा। तो three I cap plus four J cap upon magnitude of जो ए है उसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा बेटा, फाइव हो जाएगा हमारे पास। तो इसको हम लोग सोल्व कर लेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, कितनी आ जाएगी ये फाइव, ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो ये फाइव, तो fifteen I cap plus twenty J cap, ये हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनिट डायमेंशन का सवाल हुआ बेटा, आपको बोला गया वेलोसिटी, मैं कहता हूं x निकालना है, स्क्वायर कर लो, velocity square equal to pressure upon x, हम सीधा लिख लेते हैं बेटा। तो x इक्वल टू क्या आएगा, प्रेशर अपॉन we square आ गया। यहां से हम लोग प्रेशर का लिखेंगे newton per metre square, dimension निकालनी है, ये हो जाएगा metre square per second square, because velocity equal to metre per second होता है। तो न्यूटन को लिखेंगे यहां पर KG into metre per second square, मैंने सबको ओपन करके लिखा तरीके से, M square into M square into second square, second ने सेकंड को मार डाला, एक मीटर ने मीटर को मार डाला, तो बचा क्या बेटा, m इंटू एल की power minus three, m into L की पावर माइनस थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है acceleration time graph of a body is shown in corresponding velocity time graph. कौन सा ग्राफ दिया बेटा आपको, एटी ग्राफ। कौन सा निकालना है, वीटी ग्राफ। सोचो ए दिया है, देखो ए दिया है, कांस्टेंट है, तो स्लोप क्या होना चाहिए वीटी ग्राफ का, पॉजिटिव कांस्टेंट, पॉजिटिव कांस्टेंट होना चाहिए। ये तो नेगेटिव कांस्टेंट हुआ बेटा, ये नेगेटिव कांस्टेंट हुआ, ये दो पॉजिटिव कांस्टेंट है, इन एक और दो। भाई शुरुआत में ए पॉजिटिव है तो एटी ग्राफ का स्लोप वेलोसिटी को बताता है, बताता है बेटा। तो एटी ग्राफ का स्लोप वेलोसिटी को बताएगा, तो ऊपर पॉजिटिव वेलोसिटी एक्सेलरेशन है हमारा, तो वीटी ग्राफ का स्लोप पॉजिटिव होना चाहिए। देखो ये नेगेटिव स्लोप, ये नेगेटिव स्लोप, तो ये बाहर हो गए, एक तो ये है और एक ये है। देखो वेलोसिटी बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। उसके बाद में वेलोसिटी यहां आते क्या हो गया बेटा, zero, acceleration zero, acceleration zero, तो वेलोसिटी क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। इस पार्ट में वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगा, तो वेलोसिटी कांस्टेंट देखो ये भी है और ये भी है बेटा, ये वेलोसिटी बढ़ा, ये इतना ग्राफ सेम। उसके बाद में एक्सेलरेशन क्या हो गया हमारा, अगेन पॉजिटिव कांस्टेंट, तो अगेन पॉजिटिव स्लोप हो गया। नहीं आया क्या? देख बेटा ये आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बॉडी स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट, फिर से वन डी का सवाल हुआ बेटा। Acceleration equal to V D V by D X होता है, बोल होता है। मैं ये कह दूं भाई इसके दो तरीके हैं, क्या ए कांस्टेंट हुआ तो v proportional to one upon slope होना चाहिए dv by D x. ऐसा ग्राफ देख लो जिसमें टाइम के साथ में वेलोसिटी तो बढ़े और स्लोप कम हो, क्योंकि एक्सेलरेशन क्या होगा, कांस्टेंट होगा। देखते हैं बेटा, देखो वेलोसिटी तो हमारी, देखना वेलोसिटी बढ़ेगी और स्लोप कम होगा, ये ग्राफ ही ऐसा, या इसको ऐसे भी लिखा सकते हो बेटा, v square proportional to x, two A S होता है थर्ड इक्वेशन, उससे भी यही ग्राफ आएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, इसका एक्सेलरेशन पता करना है। देखो नीचे क्या लिखा गया है, एम जी, ऊपर क्या लगा है, नॉर्मल, कितना लगेगा, एम जी बाई फोर, क्या नीचे ए लगा होगा तो क्या लिखूंगा, M G minus M G by four equal to M A, तो ए का वैल्यू कितना आ गया बेटा, three five four G, correct answer. Next question, फिर से वैसा ही सवाल हुआ, ये ब्लॉक नीचे नहीं आना चाहिए तो नीचे क्या लगा होगा, W, इधर क्या लगा होगा, फ्रिक्शन म्यू एन। अगर नीचे नहीं आना चाहिए तो जो फ्रिक्शन चाहिए वो बड़ा या बराबर होना चाहिए, तो फ्रिक्शन मतलब mu N zero point two into N, N किसके बराबर हो जाएगा बेटा, ten newton. This should greater than equal to W, then W equals to two newton. First answer. Next question, WP का सवाल है, आपको U दिया गया है, पोटेंशियल एनर्जी। मैं ये कहता हूं एसएचएम की बात हो रही है कहीं ना कहीं, कहीं एसएचएम की बात कर लो, कुछ भी बात कर लो। मैंने बोला कि भाई हमारे पास में u दिया गया है ये, तो f निकाल लेता हूं। F होता है माइनस का du by D x, तो माइनस का x की power three minus x equal to zero. Equilibrium condition देखो भाई, मैक्सिमम एनर्जी की बात किया ये, तो मैक्सिमम एनर्जी कहां होगी हमारी, सॉरी मैक्सिमम काइनेटिक कहां होगी, जहां पोटेंशियल क्या हो, मिनिमम हो हमारा, यही तो होगा। चलो साहब पोटेंशियल मिनिमम होगा। मैं कह दूं x का वैल्यू यहां से एक तो जीरो आएगा, x का वैल्यू एक प्लस वन आएगा, एक x का वैल्यू माइनस वन आएगा। बेटा जो मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी मिलती है उसके लिए दूसरा डिफरेंशिएशन करो, अगर दूसरा डिफरेंशिएशन करोगे तो मिनिमम मिलेगी, तो इस पे नहीं मिलेगी वो मिनिमम किस पे मिलेगी बेटा, इस वाले पे मिलेगी। तो या तो एक रख दो या माइनस एक रख दो इसमें। तो u minimum कितना हो जाएगा बेटा जी, one by four minus one by two, it becomes minus one by two. क्या total energy kinetic plus potential, तो काइनेटिक कितनी है टू जूल, सॉरी टोटल कितनी है टू जूल दे रखी है अपन को। काइनेटिक अपन को पता करनी है बेटा, पोटेंशियल वन बाई फोर, तो काइनेटिक हो जाएगी two plus one by four eight nine by four. क्या इसको one by M into V square की फॉर्म में लिख दूं? आई बात समझ में? ये हमारे पास इसके लिए बात आ गई, तो इसको सोल्व कर लेंगे हम लोग, तो ये हमारे पास आंसर आएगा। ये दो से दो कट गया बेटा, तो नाइन बाई टू का अंडर रूट, तो नाइन बाई टू, तो three by root two answer first. Next question बेटा, ओमेगा फाइनल स्क्वायर बराबर omega initial square two alpha into theta होता है हमारा। यहां से मैंने बोला ये पांच हो गया ओमेगा नोड स्क्वायर माइनस ये ओमेगा नोड स्क्वायर बराबर, मेरे को अल्फा चाहिए बेटा, तो टू इंटू थीटा कितना हो गया छह, तो पच्चीस माइनस एक चौबीस हो गया, बारह से डिवाइड किया तो two omega naught square alpha आ गया बेटा, थर्ड इतना आंसर। बिल्कुल आसान सी बातें हैं, टफ नहीं है। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया का आ गया आरबीडी का। इसने पूछा कि लंबाई एल और ये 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 मिड पॉइंट हो गया मान लो, मध्य बिंदु ओ व मुड़ी हुई छड़ के तल के लंबवत, ऐसे वाला, ये वाली एक्सेस चाहिए बेटा अपन को, ये वाले एक्सेस के लिए चाहिए, तो ये कितना हुआ हमारा एल बाई टू, मास कितना M by two, L by two M by two, क्या दोनों का लिख दूंगा M by two L by two का square upon three, one M L square by three. क्या ऐसी दो रोड बन गई वापस, तो आंसर कितना आएगा एम एल स्क्वायर बटे बारह, वही आंसर आएगा।
अगला सवाल, the escape velocity of a body on an imaginary planet in thrice the radius. बेटा जो रेडियस जो है प्लेनेट पर वो धरती की रेडियस की तीन गुना होगी भाई, एंड द मास जो होगा double the mass of earth two M E होगा। बताओ एस्केप कितना धरती पे बेटा? Under root two G M E by R E होता है। तो नए वाले प्लेनेट पे हो जाएगा टू इंटू जी, मास की जगह कितना लिख देंगे बेटा? टू एम ई, रेडियस की जगह थ्री आर ई, तो आंसर बन जाएगा under root of two by three V E, first answer. Next question, next question है कि एक प्लेनेट है बेटा, ये समझ लो ये हमारा सन हुआ, ये यहां पर वेलोसिटी v1 है जब ये डिस्टेंस d1 है, और यहां की डिस्टेंस d2 है, यहां की वेलोसिटी v2 है, तुम्हें v2 निकालना बेटा। क्या ऐसी मोशन में एंगुलर मोमेंटम कंजर्व होना चाहिए? तो m1 v1 r1 m2 v2 r2, बेटा ये तो सेम ही रहा, वही पार्टिकल चक्कर लगा रहा है सन के चारों तरफ। तो v1 into D one upon D two बराबर v2, ये लो v1 d1 by D two. फिर एनर्जी कंजर्वेशन का सवाल, कौन सी एनर्जी बेटा इसके पास में? काइनेटिक कितनी है? Half M V square, half M V square. कई बार बच्चे क्या कर देते हैं कि सर ये एनर्जी इधर, ये एनर्जी इधर, नेगेटिव जीरो। ऐसा एनर्जी के लिए नहीं होता। ये एनर्जी टोटल किसमें बदल जाएगी बेटा? Half of K X square में। तो दो सब जगह कट जाएगा, two M V square by K का अंडर रूट, ये किसका वैल्यू आएगा? एक्स का, टू एम वी स्क्वायर के लिए ये आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्लूइड मैकेनिक्स का सवाल। बेटा यहां पर पी नोड प्रेशर लगा, क्या इसका एमजी भी इस पे प्रेशर लगाएगा? ये एच के, तो यहां पर प्रेशर लगा दो बेटा, पी नोड एमजी के कारण से कितना प्रेशर होगा? MG by area plus rho G H equal to, यहां pressure P naught plus half of rho into V square. क्या लगाया मैंने? Bernoulli equation. तो यहां से पी, पी नोड कट गया बेटा। मैं कह दूं इसके लिए सॉल्यूशन कर लो आप, तो इस दो को इधर भेज दिया, two M G upon rho into A इसको भेज दिया नीचे, plus two G into H का अंडर रूट, ये लो, ये वी आ गया। ये हमारे पास कौन सा आया, टू कॉमन ले लिया, ये आंसर बन गया। Next question, a copper ring is held horizontally and a bar magnet is dropped through the ring. बेटा ये कोई रिंग है मेटल की, कंडक्टर की, ये कोई बार मैग्नेट को छोड़ दिया हमने, चाहे ये एन हो चाहे ये एस हो, चाहे यहां से छोड़ो चाहे यहां से छोड़ो चाहे बीच से छोड़ो, एक्सेलरेशन ऑलवेज कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि नीचे जी होना चाहिए था, अगर ये रिंग नहीं होती तो जी होता, लेकिन रिंग के होने से क्या एक रिवर्स फोर्स लगेगा? पास आ रहा है तो पास नहीं आने देगा, दूर जा रहा है तो दूर नहीं जाने देगा। Then acceleration always less than two G, less than two, less than that due to gravity, गुरुत्व त्वरण से कम होगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सर्कुलर कोयल रेडियस दिया है, नंबर ऑफ टर्न्स दिया, वर्टिकल अबाउट वर्टिकल डायमीटर। देखो बेटा ये वाली बात, ये कोई रिंग है, मैंने बोला कि ये कोई फील्ड है हमारा, ये फील्ड है, ये जो है ये रिंग इस एक्स के अबाउट में, डायमीटर के अबाउट में घूम रही है। तो बेटा मैं फ्लक्स लिख सकता हूं फाई बराबर B into A into cos omega T, ये लिख दिया मैंने। मैंने बोला कि भाई साहब हमारे पास ये तो हुआ, अगर मैंने कह दिया कि N term number of turn है तो एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, हमको तो ईएमएफ चाहिए, तो ई बराबर D phi by D T, magnitude लिख देता हूं बेटा, तो N B A omega sine omega T. क्या यही वैल्यू पीक वैल्यू आई हमारी? देखो सारा डेटा आपको दिया गया है, एन दिया गया बेटा, मैं यहां लिख देता हूं एन का वैल्यू कितना है ट्वेंटी, बी का वैल्यू कितना है हमारा थ्री इंटू टेन की पावर माइनस का दो इंटू ओमेगा कितना दिया पचास into area pi into R square, area हो जाएगा हमारा एट का स्क्वायर यानी टेन की पावर माइनस फोर। अब इसको हल कर लो, जो भी वैल्यू आएगा हमारा आंसर होगा। Next question, alternating current voltage given by this connected to one microfarad, reading of ammeter क्या होगा? पहली बात तो एमीटर कौन सी रीडिंग को मेजर करता है बेटा? आरएमएस को। एसी में किसको मेजर करता है? आरएमएस को, यानी तुझे निकालना है आई आरएमएस। तो लिखूंगा V RMS upon X X C, यहां सी है तो एक्स सी, या जेड लिख सकते थे हम लोग, जेड होता दो रेजिस्टेंस जेड लिख देते, एक्स सी होता बेटा। पहले तो ये कौन सा वैल्यू है? पीक वैल्यू, तो वी आर एम एस कैसे लिखेंगे? V naught by root two, तो क्या ये 200 हो गया, यानी वी आर एम एस तो 200 हो गया। अब एक्स सी निकालते हैं बेटा। एक्स सी लिखने का तरीका होता वन अपॉन ओमेगा, ओमेगा ये रहा इंटू सी, 10 की पावर माइनस का 6 माइक्रोफैराड, तो आ गया 10 की पावर प्लस सिक्स, टू कट गया तो 4, तो ये अगर ten raise to power four हो गया बेटा। तो 10 की पावर हमारे पास एक काट दी तो बच गया 20 मिली एम्पियर, ये लो आंसर आ गया। Next question, the the energy of electromagnetic wave is order of this. भाई इस एनर्जी की कौन सी रे रही होगी बेटा? तो पहली बात तो आपको इनकी जो रेज है उनके वेवलेंथ पता हो या तो या फ्रीक्वेंसी पता हो, कोई एक चीज पता कर ले हम लोग। जनरली एनर्जी का फंडा होता है 12400 electron volt upon lambda. Lambda किसमें बेटा? इसमें, एंगस्ट्रॉन्ग में। तो हम लिखेंगे लैम्डा अपन को निकालना है, तो 12400 अपॉन कितना दिया? 15 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, किलो का मतलब 3 हो गया बेटा। तो देख लो ये लगभग वैल्यू आ गया हमारे पास, 3 से कट गया तो ये पॉइंट लग गया, तो लगभग आ जाएगा 0.83 के आसपास एंगस्ट्रॉन्ग, ये आया हमारा। तो ये लैम्डा किसका होता है बेटा? इससे फ्रीक्वेंसी भी चेक कर सकते हो निकाल के, फ्रीक्वेंसी निकाल लेंगे हम लोग भाई, V बराबर F इंटू लैम्डा होता है। फ्रीक्वेंसी भी कई बार याद करनी होती है, तो ये कौन सी रे आ गई बेटा? एक्सरे, ये एक्सरे के लिए हो गया। अगला, दो long parallel copper wire carrying current, ये वायर है बेटा अपोजिट डायरेक्शन में, इसमें भी 5, इसमें भी 5। जब बेटा अपोजिट करंट होती है दो पैरेलल वायर में तो फोर्स होता है रिपल्सन वाला, इस पे फोर्स इधर, इस पे फोर्स इधर, तो बेटा अट्रैक्शन तो पहले ही खत्म हो गया, तो आंसर 2 में 4 में से आएगा। एग्जैक्ट वैल्यू क्या होती है? F equal to mu naught I one I two into L upon two pi D.
देखो बेटा, तो इसने पर यूनिट लेंथ की बात करी है, तो लेंथ को हम लोग यहां ले लेते हैं, सोल्व करते हैं। फोर पाई इंटू टेन की power minus seven mu naught, I one को five into five upon two pi into D, D कितना दिया बेटा जीरो पॉइंट फाइव, ये लो टू पाई से टू पाई कैंसिल हो गया बेटा, ये पॉइंट हटाएंगे तो यहां दस लग जाएगा, पांच से पांच कट गया, तो फाइव इंटू टू करेंगे तो दस हो गया, तो ये दस ये दस सौ हो गए, तो दस की पावर माइनस का पांच, तो दूसरा आंसर हमारा करेक्ट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से किस कण का परिक्रमण की आवृत्ति, बेटा जो भी मैग्नेटिक फील्ड में छोड़ा जाए तो जो टाइम पीरियड होता है T, two pi M upon Q B होता है। जब किसी भी फील्ड में, मैग्नेटिक फील्ड में यदि चार्ज पार्टिकल को फेंका जाए तो उसकी रेडियस भी जानते हैं, उसका टाइम ये होता है, तो फ्रीक्वेंसी क्या हुआ बेटा Q B by two pi M. मैं तो ये कह देता हूं फ्रीक्वेंसी जो है, देखो क्या क्या सेम है, आवृत्ति न्यूनतम होगी जब वेग समान है, वी का तो कोई मतलब ही नहीं है, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत प्रक्षेपित किया गया है बेटा। इसने बोला which of the following particle has the minimum frequency revolution when projected with same velocity perpendicular to the magnetic field. तो बेटा ये सेम हो गया हमारा, एफ प्रोपोर्शनल किसके आ जाएगा, क्यू बाई एम के आ जाएगा। मेरे हिसाब से इलेक्ट्रॉन पे तो माइनस ई होता है, ये ई, ये ई और ये भी ई हुआ, यही हुआ हमारा। तो बेटा हम लोग क्या कहें कि चार्ज भी सेम हो गया तो F proportional one upon M. सबसे भारी कौन हुआ, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, कौन हुआ, लिथियम। तो आंसर क्या आ गया, भारी जिसका एम ज्यादा उसकी फ्रीक्वेंसी मिनिमम होगी, तो आंसर कौन सा हुआ, फोर्थ। अगला बेटा हिस्टेरिसिस कर्व है किसके लिए पढ़ा करते हैं, जिसको मैग्नेट बनाए और डीमैग्नेटाइज करते हैं हम लोग, मैग्नेटाइज करना और डीमैग्नेटाइज करना, उसमें क्या लॉस आया, कैसी चुंबक वो बन सकता है। तो चुंबक किसको बनाते हैं यार, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को बनाते हैं हम लोग। तो हम बनाते हैं फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के लिए, not diamagnetic, not paramagnetic, only ferromagnetic. अगला, what happens when a hydrogen atom emits a photon in Balmer series? बेटा बामर सीरीज में एक फोटोन इमिट करना मतलब क्या होता है कि वो लाइमन सीरीज से अगर फोटोन को इमिट करेगा, देखो इसने बोला लाइमन श्रेणी में एक अन्य फोटोन अवश्य ही उत्सर्जित करेगा तभी जाके वो ऐसा पॉसिबल है, अन्यथा पॉसिबल नहीं है। अगला क्वेश्चन, Ionization energy of hydrogen atom is 13.6 electron volt hydrogen atom के लिए। तो बेटा हम लोग कहें कि भाई हमारे पास में एक्साइटेड स्टेट की एनर्जी कितनी बेटा, 13.6 माइनस ट्वेल्व, सॉरी प्लस 12.1, क्या माइनस का 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आया बेटा? समझ में आ गई बात ये। अब ये कौन सी स्टेट है, ये कौन सी एक्साइटेड स्टेट है वो निकाले हम लोग। तो कौन सी एक्साइटेड स्टेट मैं कह दूं कि डेल्टा ई बराबर जो लिखा करते हैं minus thirteen point six over N square, तो यहां से एन स्क्वायर का वैल्यू लिखूंगा minus thirteen point six upon minus का वन पॉइंट फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये वैल्यू लगभग किसके बराबर आ रही है बेटा, 9 के आसपास आएगी। यानी एक्साइटेड स्टेट कौन सी हो गई हमारा, कौन सा, तीन नंबर, तीन नंबर हुआ बेटा हमारा। अब तीन से कौन कौन से, कौन कौन, इसने बोला ना स्पेक्ट्रल लाइन कौन कौन सी प्राप्त होगी बेटा, थर्ड से ले सेकंड में आएगा, थर्ड से फर्स्ट में और सेकंड से फर्स्ट, तो एक दो तीन, तीन हमारी स्पेक्ट्रल लाइंस पॉसिबल है यहां। अगला, the maximum, the maximum kinetic energy of photoelectron emitted from surface of work function. पहले तो हम लोग इसकी इक्वेशन लिख देते हैं बेटा। हम ये जानते हैं कि एच सी बाई लेमडा या एच एन या एच इंटू न्यू, न्यू क्या बेटा, फ्रीक्वेंसी। इसने फ्रीक्वेंसी को एन बोला तो बेटा मैं एन लिख देता हूं, H N equal to phi work function हो गया, वर्क फंक्शन हो गया plus kinetic energy E maximum वाली, एक इक्वेशन। दूसरा बोला कि यदि फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट लाइट की डबल कर दी जाए, यानी इस फ्रीक्वेंसी को हमने क्या लिख दिया बेटा, two H N equal to, क्या फाई में कोई चेंज आएगा? नहीं, ये क्या हो जाएगा बेटा, ई डैश। तो आपको निकालना क्या है, ई डैश निकालना है। मैं यहां से एच एन का वैल्यू लिख देता हूं। इसने वर्क फंक्शन क्या दिया, kinetic energy photo electric emitted surface work function F. बेटा इस फाई को इसने एफ नाम दे दिया तो हम एफ लिख देते हैं। इस एच एन की जगह, एच एन की जगह अपन को क्या, क्या निकालना क्या है, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। तो अपन को एच एन की जगह ये पुट कर देना बेटा, तो टू एफ प्लस ई इसको इधर ले आता हूं तो minus F equal to E dash. तो देखो बेटा टू एफ ये एफ, तो क्या बचा एफ प्लस टू ई।
तो कौन सा आंसर है हमारा? तीसरा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, एक wave travelling along a strain string at an instant shape of string is at this figure. कुछ नहीं बेटा, देखो सिंपल वे ये होता है कि पार्टिकल की जो रफ्तार होती है, वेलोसिटी होती है, वो minus times v into slope हुआ करती है। ऐसी होती है बेटा। देखो पार्टिकल वेलोसिटी पॉजिटिव में जा रहा है, ये पार्टिकल बोला उसने ए किधर जा रहा है, पॉजिटिव में, ये पॉजिटिव में जा रहा है, तो ये positive equal to negative. Speed मुझे पता नहीं किधर है बेटा, लेकिन यहां का स्लोप तो पॉजिटिव ही है, तो v कैसा आ गया हमारा, नेगेटिव, यानी वेव कैसे जा रही है, नेगेटिव डायरेक्शन, मतलब इधर जा रही है, लेफ्ट के अंदर जा रही है। तो पहला स्टेटमेंट ही गलत हो गया हमारा, इनकरेक्ट पूछा था, पहला गलत हो गया। अगले वाले की चेक कर लेते हैं। Displacement amplitude of B of the wave is equal to displacement of B. Wave का एम्पलीट्यूड क्या होता है? जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है उसी को कहते हैं हम लोग बेटा। तो इसका मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट किसका हुआ? बी का। क्या वही एम्पलीट्यूड होगा? तो सही बात है। अगला, at this instant velocity of C is directed downward. बेटा फिर से ये लगा देते हैं, पार्टिकल का वेलोसिटी आपको पता करना है, ये नेगेटिव बेटा, स्पीड भी कैसी है, नेगेटिव, स्लोप देखो सी पर नेगेटिव, तो इस सब मिला के क्या मिलेगा, नेगेटिव। तो ये हमारे पास v नेगेटिव आ गया बेटा, इसका मतलब v किधर जा रहा है, डाउनवर्ड। अगली बात, A एंड C के बीच कलांतर हो सकता है, ध्यान दे, इसके और इसके बीच में पाथ डिफरेंस कितना, लैम्बडा बाई टू। क्या ये दोनों C और A इनके कहीं बीच में ही है? तो यार लैम्बडा बाई फोर हो सकता है पाथ डिफरेंस, पॉसिबिलिटी है। अगर ऐसा बोलता होगा, जरूरी नहीं है। तो ये फेज डिफरेंस कितने का आ जाएगा बेटा, पाई बाई टू का। तो ये स्टेटमेंट भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल बीट का कंडीशन। बेटा बीट क्या होती है हमारी, F one minus F two बराबर डेल्टा एफ, ये हमारी बीट फ्रीक्वेंसी। यहां पर देखो फ्रीक्वेंसी क्या है बेटा, A sine two pi into T होता है। तो ये एफ वन कितना आया, two pi F T. F one कितना आ गया बेटा, एक हजार चार, ये एफ टू हो गया, एक हजार चार हो गया, ऐसे ही एफ वन हो गया एक हजार। तो डिफरेंस कितने का आया रे भाई, चार, तो फोर बीट, तीसरा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉम्बिनेशन, ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है बेटा, यानी ये हो गया हमारे पास एक, ये हो गया एक, ये हो गया एक, ये हुआ, ये के, ये टू के, ये थ्री के। अब ये सीरीज कॉम्बिनेशन में आई तो सीरीज में क्या लिखा जाएगा, one upon K equivalent, one upon three K, one upon two K plus one upon one K हो गया हमारा। तो यहां से हम लोग लिखेंगे बेटा, ये वैल्यू एलसीएम ले लिया छह दो तीन छह, कितना आया इलेवन बाई सिक्स, तो के इक्विवेलेंट कितना आया बेटा सिक्स बाई इलेवन के। हमको तो टाइम पीरियड चाहिए बेटा, तो टी बराबर two pi under root of M upon K equivalent हुआ, तो के इक्विवेलेंट कितना लिखूंगा सिक्स के बाई इलेवन, ये आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक रोड है L1 और L2 की, इनिशियल लेंथ दे रखी है, which are made up of material having coefficient of linear expansion दिया गया बेटा। यदि डिफरेंस इन लेंथ, देखो बेटा इसने बोला कि L1 minus L2 temperature बढ़ाने के बाद भी नहीं बढ़ती, यानी L1 dash minus L2 dash अभी भी क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो लिख दिया बेटा L1 minus L2 equal to, temperature बढ़ा के लिख दो बेटा इसको, L1 one plus alpha one delta T, L2 one plus alpha two delta T, minus sorry minus बेटा इस L1 L2 को साथ में लोगे तो ये कट जाएगा, जीरो इक्वल टू बचेगा L1 alpha one delta T minus L2 alpha two delta T, delta T cancel हो गया, तो लिखा जाएगा L1 alpha one बराबर L2 alpha two, condition number third हो गई बेटा। समझ में आई? नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला थर्मोडायनेमिक्स का सवाल, प्रोसेस का सवाल, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस का सवाल, वर्क डन, खोपड़ी में सीधा चलो work done, N R delta T upon one minus X और पी वी की power x equal to constant का फंडा, V proportional to T की पावर टू बाई थ्री दिया है, मैं PV की पावर x की फॉर्म में कन्वर्ट करूंगा तो t की जगह लिख दूंगा PV की पावर टू बाई थ्री। एक तरफ ले आता हूं, P की power minus two by three, ये एक है बेटा, इसकी पावर टू बाई थ्री दिलाएगा तो एक माइनस हो जाएगा तो one by three equal to constant. जब इसकी पावर हटाई जाएगी तो ऐसे लिख दिया जाएगा ये वन बाई थ्री ओवर माइनस का टू बाई थ्री, इस तरीके से आ जाए, उल्टी करके पावर से कट जाएगी, थ्री से थ्री, तो पीवी की power minus one by two equal to constant. क्या मुझे x का वैल्यू मिला? तो x का वैल्यू मिला तो नीचे हो गया वन बाई टू, माइनस का माइनस प्लस हो गया, n वन मोल है इंटू are हमारा ट्वेंटी फाइव बाई थ्री हुआ, डेल्टा टी कितना बेटा तीस हो गया, तीन से तीन कट गया, दस आया बेटा जी, तो ये हो गया पाँच सौ, ये दो ऊपर चला गया पाँच सौ बट्टे तीन, तो आंसर हो गया वन सिक्सटी सिक्स के आसपास। अगला सवाल, ये फिर से ये वो सवाल है जो आपको बार बार आना चाहिए, मिक्सर का सवाल आपको आना चाहिए, कभी मोनो एटॉमिक डायएटॉमिक बोल के करेगा बेटा। गामा मिक्सचर चाहिए तो लिखना पड़ेगा N one C P one plus N two C P two upon N one C V one plus N two C V two लिखना पड़ेगा। अब इसके साथ में हम बात करें बेटा कि भाई हमको एन वन एन टू का वैल्यू तो एक एक दिया गया है, एक मोल एक मोल। बेटा ये गामा दे रखा है, मान लो गामा वन दिया है, ये कौन सी गैस के लिए दिया गया है? डाई एटॉमिक के लिए। डाई एटॉमिक का डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होगा बेटा? फाइव। ये किसके लिए दिया गामा टू बेटा? ये गामा टू दिया है ट्राई एटॉमिक के लिए। एफ कितना हो जाएगा इसका? सिक्स हो जाएगा। तो मुझे सी पी वन लिखना है, देखो सी पी लिखा जाता है F by two plus one R, C V लिखा जाता है F by two into R. मैं लिख देता हूं N one C P one पहले, तो यहां five by two to seven by two R plus N two, अब लिखा जाएगा बेटा six, six by two plus one हो जाएगा four R upon C V लिखा जाएगा five by two R plus three R. यहां हो जाएगा बेटा देखो कितना, एट सेवन फिफ्टीन हो गया बेटा, ये हो जाएगा सिक्स प्लस फाइव कितना हो गया हमारा इलेवन, फिफ्टीन बाई इलेवन। ये हमारा मिक्सचर। मिक्सचर बड़ा कई बच्चे ऐसे होते हैं जो इस तरीके से लगा देते हैं gamma mixture, sir N one gamma one plus N two gamma two upon N one plus N two, ये गलत बात है, ये सही नहीं है। अगला अगला है हमारे पास फिर थर्मो का सवाल है बेटा। वर देखो यहां पर पहली प्रोसेस कौन सी है? आइसोबैरिक।
आइसोबैरिक प्रोसेस हुई बेटा। आइसोबैरिक प्रोसेस के लिए हम बोल सकते हैं कि डेल्टा यू जो होगा हमारा, डेल्टा यू को लिखा जाएगा delta Q plus delta W, sorry minus delta W. तो यहां पर अगर मैं देखूंगा तो डेल्टा क्यू बड़ा होगा डेल्टा यू से, यानी डेल्टा यू वन होगा पॉजिटिव। दूसरी प्रोसेस है आइसोथर्मल, तो दूसरी प्रोसेस में डेल्टा यू टू कितना हो जाएगा, जीरो। तीसरी प्रोसेस है एडियाबेटिक। बेटा एडियाबेटिक में डब्ल्यू, डेल्टा क्यू बराबर जीरो, तो डेल्टा यू किसके बराबर आएगा, माइनस का डब्ल्यू के बराबर। बेटा एक्सपेंशन हो रहा, कार्य तो सब में पॉजिटिव है, तो ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, तो डेल्टा यू थ्री कैसा आ गया हमारा, नेगेटिव। तो सबसे ज्यादा वैल्यू कौन सी हुई बेटा, you one, उसके बाद में you to, उसके बाद में U three, first answer. Next, ये तो बेटा करंट के जैसा सवाल हुआ, ये टेम्परेचर अपन को टी दिया गया है, मान लेते जो निकालना अपन को, तो मैं कह देता हूं सारी करंट इस तरफ से जाने वाली है, तो जंक्शन का नियम ये I one, I two, I three, तो जंक्शन का नियम कहता है सबको जोड़ दो, I one plus I two plus I three बराबर क्या होना चाहिए, जीरो। देख मैं I one को लिखूंगा T minus zero upon R. क्या सभी की सभी जो रोड है वो आइडेंटिकल है, ऐसा बोला गया है, आइडेंटिकल है। प्लस ऐसा लिखूंगा T minus ninety by R, T minus ninety by R equal to zero. R सब जगह कट जाएगा, one two three T equal to one eighty, तो टी इक्वल टू कितना आया बेटा, सिक्सटी डिग्री। तो टी का वैल्यू कितना आ गया हमारा, sixty degree Celsius. Next question की बात करें बेटा, अब की बार जो है वो कैलोरीमेट्री का जुड़ा हुआ सवाल है। दो ग्राम की बुलेट है, उसके पास कोई एनर्जी रही होगी, one by two M into V square. अब पढ़ते हैं आगे बेटा, meter is brought to a sudden stoppage, उसको रोक दिया गया by an obstacle, the total heat produce goes to the bullet. सारी की सारी जो एनर्जी थी वो हीट में कन्वर्ट हो गई। If the specific heat of the bullet आपको दे रखा then rise in temperature, तो ये m into S, S दिया गया जीरो पॉइंट जीरो तीन। ध्यान देना बेटा, ये किस में है, कैलोरी पर ग्राम, तो इसको बयालीस सौ से गुणा कर दिया जाएगा इंटू डेल्टा टी। एम से तो एम कट गया बेटा, तो डेल्टा टी का जो वैल्यू आएगा वो आएगा दो सौ इंटू सौ, दो से काट दिया, अपॉन ये लिख दिया जाएगा 42 टू इंटू थ्री। अब इसको हल कर लो, लगभग वैल्यू आ जाएगा दो बीस हजार अस्सी एक सौ बीस, तो एक सौ पचास के आसपास, एक सौ अट्ठावन डिग्री सेल्सियस के आसपास आंसर आएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रोस्टैटिक से जुड़ा हुआ सवाल बेटा। पूछा क्या है, चार्ज दिए गए हैं, यहां प्लस का क्यू दिया गया, यहां माइनस क्यू दिया गया, यहां प्लस क्यू कैपिटल दिया गया है। ये टोटल डिस्टेंस बेटा कितनी दी गई है, टू एल, और ये एल हुआ। Work done by the electric field बेटा मतलब कंजर्वेटिव से वर्क डन पूछा गया है, तो कंजर्वेटिव का जो वर्क डन आएगा वो आएगा minus delta U, U final minus U initial. मैं तो पहले, या फिर इसको पोटेंशियल से भी कर सकते हैं। मैंने बेटा you final लिखा पहले, माइनस को ऐसे ही रखा, you final मैं अलग अलग लिख देता हूँ बेटा, you initial लिख देता हूं पहले, दो दो के पेयर के हिसाब से लिखते हैं बेटा। ये और ये कितनी डिस्टेंस है बेटा, K Q capital Q by L, इसका और इसके साथ पेयर लिख दिया minus K Q square by two L, इसको इसके साथ में लिखूंगा तो माइनस का K Q capital Q by L हुआ। ऐसा ही you final लिखूंगा बेटा, जब ये चार्ज यहां की बजाय यहां आ जाता है तो इसको और इसको लिखूंगा K small Q capital Q by three L. बेटा ये छोटे वाले क्यू और इसमें कोई चेंज नहीं आया, K Q square by two L. फिर इसमें और इसमें अभी भी डिस्टेंस वही की वही है, K Q capital Q by L. बेटा U final minus U initial कर लेते हैं, ये कट जाएगा। अगर यही सवाल बोलता कि वर्क डन निकालो एक्सटर्नल से ले जाने में, तो ये माइनस नहीं लगता बेटा, तो यहां लगा दूंगा one by three final, U final minus U initial, initial कितना है one, K Q Q by L, तो ये माइनस का टू बाई थ्री आएगा बेटा, ये माइनस माइनस कैसा आ गया प्लस, तो प्लस का two by three one upon four pi epsilon naught Q capital Q by L, दो से दो कट गया तो ये दो, वन बाई सिक्स आ जाएगा पॉजिटिव वाला। तो कौन सा बना ये तीसरा करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक का सवाल है बेटा, आपको पोटेंशियल दिया जाए, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना हो तो क्या लिखा करेंगे, माइनस का डीवी बाई डी आर। बेटा मैं वेक्टर की फॉर्म में लिखता हूं, इस पूरे का डिफरेंशिएशन करेंगे x के रेस्पेक्ट में, तो देख क्या लिखा जाएगा, माइनस का टू एक्स इंटू वाई, यहां x की जगह केवल z क्यूब बचेगा, ये आई कैप। अब पूरे का y के रेस्पेक्ट में करेंगे बेटा, y के रेस्पेक्ट में करेंगे मतलब j कैप, इसके लिए आ जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर, इसका जीरो इसका भी जीरो, फिर k के रेस्पेक्ट में करेंगे ये जीरो हो जाएगा, माइनस का थ्री एक्स जेड की पावर टू, ये लो। तो आंसर देख लो क्या मिला अपन को, ये माइनस से मल्टीप्लाई कर दो बेटा तो मिलेगा two x y plus z cube i cap, ये माइनस यहाँ तो प्लस एक्स की power two j cap plus three x z square k cap, three x z square x y square, j cap में एक्स स्क्वायर ओनली, तो इसका आंसर बन गया three x z square j x square, ये पहला आंसर बन गया बेटा, देख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक का E बराबर क्या लिखा जाता है, माइनस का del V upon del R, ठीक है बेटा, स्लोप ही तो हुआ एक तरीके से, तो यहां से निकाल लेते हैं हम लोग नेगेटिव। अब स्लोप कैसा है, नेगेटिव, तो डेल्टा we कितने का, पांच का, डेल्टा आर कितने का, दो का, तो माइनस माइनस तो प्लस हो गया 2.5 वोल्ट पर मीटर। तो पहला आंसर फिर से। अगला, ये पार्ट फर्स्ट था हमारा, अब चलते हैं बेटा पार्ट सेकंड पे। पहला सवाल, भाई आप जानते हो कि टॉर्क बराबर आर क्रॉस एफ होता है बेटा, तो सोच के देख, क्या जब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो उसकी जो डायरेक्शन आएगी, मतलब जैसे टॉर्क की डायरेक्शन आएगी, क्या वो इन दोनों के ही परपेंडिकुलर आएगी? Torque perpendicular to R, so we can say torque dot R, this is equals to zero, and the torque is also perpendicular to F, so we can say here torque dot F is also zero. तो दो ऑप्शन ये मिले अपन को, तो फर्स्ट आंसर सही हो गया बेटा। अगला सवाल, एक सैटेलाइट है जो ऑर्बिट में घूम रहा है, ये हमारी धरती है, ये सैटेलाइट धरती के करीब है, अगर ये ऑर्बिट में घूम रहा होगा तो इसकी कोई रफ्तार रही होगी, और कितनी रफ्तार रही होगी बेटा, वीई रही होगी, नहीं sorry V naught, sorry sorry orbital से घूम रहा है। क्या पूछा गया, the escape speed from the earth is VE, VE है, it speed with respect to satellite, satellite के रेस्पेक्ट में क्या स्पीड होनी चाहिए कि यदि इसे हम लोग एस्केप करा सके, जस्ट एस्केप। तो बेटा सैटेलाइट के रेस्पेक्ट में बात हुई, अगर मैं कह दूं कि भाई ये अगर प्रॉपर डायरेक्शन होती, देख अगर इधर फेंकता तो वीई से कम होता वेलोसिटी, जो भी इसको देते हैं हम लोग एक्स्ट्रा वाला, इधर फेंकता तो इसके रेस्पेक्ट में ज्यादा से फेंकना पड़ेगा। क्यों फेंकना पड़ेगा सोच कि भाई इधर अगर इसको छोड़ते तो इसकी रफ्तार कितनी होती, इसके रेस्पेक्ट में जीरो होती बेटा, मतलब वीई से धरती के रेस्पेक्ट में इधर जा रहा होता ये, तो धरती के रेस्पेक्ट में एस्केप करने के लिए कितनी होनी चाहिए, वीई होनी चाहिए। तो वीई इधर हो गई इसके लिए, मैं कह दूं आपने इधर फेंक दिया तो वो तो यार we, we node से तो वो, वो तो वी ज्यादा होगी ना रफ्तार हमारे एस्केप कराने के लिए, वी से ज्यादा एक्स्ट्रा सम एक्स्ट्रा देनी पड़ेगी रिलेटिव के रेस्पेक्ट में। तो अलग-अलग डायरेक्शन में अलग-अलग रफ्तार हमारी देनी पड़ेगी, तो डिपेंड करेगी किस बात पे बेटा, डायरेक्शन पे। अगर यही बात ऐसे पूछ लेता धरती की सरफेस से, तो वो किस बात पे डिपेंड करता है, क्या डायरेक्शन पे? नहीं, कि इधर भी फेंक दो वही आता answer. Next question, equal mass है, थ्री कंटेनर है बेटा, ये तीन कंटेनर दिए अपन को, मास सेम है, एरिया भी सबका सेम है, ये कम ये ज्यादा ये कम, ऐसा अलग-अलग डेंसिटी है। क्या नीचे mg तो सब में सेम ही लगेगा ना यार, तो mg बाई एरिया, क्या mg बाई एरिया भी तो सेम है, डेंसिटी अलग हुई तो क्या हुआ, तो प्रेशर तीनों में क्या रहेगा, सेम। अगला सवाल, यूनिफॉर्म स्फेरिकल सेल, ये हुआ बेटा, श्रिंक छोटा हो रहा है मतलब आर कम हो रहा है, maintaining its shape, the shape wise spherical, the gravitational potential at the center. बेटा वीजी जो होता है वो माइनस का जीएम बाई आर होता है। क्या आर का वैल्यू कम हो रहा है? सोच के देख, आर कम हुआ तो मैग्नीट्यूड ऑफ we क्या होगा हमारा, बढ़ेगा। नेगेटिव में बढ़ना मतलब वीजी क्या हो रहा होगा, कम हो रहा होगा, तो डिक्रीज होगा। नेगेटिव में बढ़ रहा है तो क्या होगा हमारा, डिक्रीज। अगला, two wires of same length same material but radii is different stretches unequal forces. बेटा स्ट्रेस मैं ऐसा लिखता हूं, मैं फॉर्मूला नहीं रटता, stress equal to Y into strain, यही होता है।
स्ट्रेस को लिखा F by A equal to Y into strain delta L by L. तो एफ प्रोपोर्शनल आ जाएगा, देखना बेटा, या एफ बराबर लिख दूं Y into A into delta L upon small L. क्या सेम मटेरियल बोला है, सेम लेंथ बोला है, length same, Y same, and elongation is also same, then force proportional to r square, area मतलब r square. तो F1 by F2 equal to R1 by R2 का स्क्वायर, क्या वन इज टू फोर आना चाहिए यार, चौथा हो गया। पांचवा, diffraction pattern due to single slit width. देख बेटा ये की बात कर रहा है, ये बात कर रहा है हमारी यहां पर ये जो थीटा होता है इसके लिए एंगुलर विड्थ, किसके लिए बेटा, फर्स्ट मिनिमा के लिए। तो फर्स्ट मिनिमा के लिए क्या कंडीशन होती है, ए बाई लैम्बडा। तो लिखूंगा A sine theta equal to lambda for first minima, यही होती है बेटा जी। तो यहां से साइन थीटा कितना दिया है, 30, तो लैम्बडा बाई ए का वैल्यू आ गया वन बाई टू, सोचना नहीं बस इतना आ गया। अब अगला बोला वेवलेंथ ये है, incident on the slit the first secondary maxima. बेटा ये मैक्सिमा बनेगा, इसकी चर्चा हो रही है अब, इसका क्या एंगल बनेगा, ये थीटा डैश निकालना है। तो ये देखो ए बाई लेमडा, तो ये हो जाएगा थ्री ए बाई लेमडा, क्योंकि इसके लिए two N plus one by two lambda होता है। ये कंडीशन हमारी, तो मैं तो कह दिया, आप तो सीधा ये याद रख लो फर्स्ट के लिए थ्री बाई टू। अब लिखूंगा साइन थीटा, उल्टा लिख दिया क्या मैंने, थ्री लेमडा बाई ए लिखा जाएगा बेटा, गलत लिख दिया मैंने, तो three lambda by two A. Sine देखना, साइन थीटा बराबर थीटा डैश बराबर three by two lambda by A. बता लेमडा बाई ए का वैल्यू कितना है, वन बाई टू, तो थ्री बाई फोर, तो थीटा डैश क्या आ गया, sine inverse three by four. Next question, lens का सवाल, लेंस फॉर्मूला, फोकस का फॉर्मूला क्या दिया, one upon F mu minus one, one upon R one minus one upon R two. कौन सा लेंस बोला बेटा अपन को, कॉन्वेक्स, मतलब इस वाले लेंस की बात हो रही है। मान लेते हैं इंसिडेंट इधर से हो रहा है, ये आर वन, ये are to. Are one कितना दिया अपन को, टेन सेंटीमीटर, are to दिया पंद्रह, उल्टा भी ले सकते हो are to are one, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वन अपॉन एफ कितना बेटा, twelve centimetre, mu minus one आर वन को लिखूंगा वन अपॉन टेन पॉजिटिव, बेटा इधर इंसिडेंट तो आर वन तो ये हुआ ना, माइनस माइनस प्लस, ये are to कैसा हो गया नेगेटिव, तो प्लस लिख दिया वन बाई फिफ्टीन। एलसीएम ले लेते हैं बेटा, देखो तीस एलसीएम आ गया, दस तीन प्लस दो वन बाई ट्वेल्व है, छह से कैंसिल कर देते दो, ये पांच, तो हमारे पास वैल्यू मिलेगा, इस पांच को इधर भेज दूं बेटा, ये तीन और दो पांच, ये तो पांच से पांच कट ही गया बेटा, एक बचा, तो mu minus one equal to one by two, तो म्यू बराबर थ्री बाई टू आंसर, यानी वन पॉइंट फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर रे ऑप्टिक्स का सवाल, the far point of myopia person is 80 centimetre in front of eye. Eye के सामने कितना अधिकतम देख सकता है बेटा वो 80 सेंटीमीटर तक वो देख सकता है। What is the power of lens required to enable him see very distinct objects clearly? यानी आपके पास में अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे रखा गया हो, उसको भी देखना हो तो कब देख पाओगे? ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है, मैं कहां तक देख सकता हूं मैक्सिमम 80 तक। अगर मैंने ऐसा लेंस इस्तेमाल किया कि वो अनंत पर रखे ऑब्जेक्ट की इमेज बना दे 80 या 80 से पहले, तो क्या वो ऑब्जेक्ट हमारी आंखों को दिखेगा? मतलब उस लेंस के कारण से इमेज कहां बननी चाहिए? माइनस अस्सी पे बननी चाहिए। चमक गई बात ये, तो हम लोग निकालते हैं one upon V minus one upon U equal to one by F. U infinity then it becomes zero, minus one upon eighty, U लिख दी, वी रख दिया, वन अपॉन एफ। हमको तो पावर चाहिए, क्या वन बाई एफ कोई पावर कहते हैं? लेकिन ये किस में है बेटा? सेंटीमीटर में। इसको मीटर में कन्वर्ट करूंगा तो हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ेगा एटी को, तो ऊपर आ गया हंड्रेड, तो ये देख लो कितना आ रहा है, माइनस फाइव बाई फोर, तो माइनस का वन पॉइंट टू फाइव टी। ये हमारा करेक्ट आंसर हुआ। समझ में आई बात? यानी कॉनकेव लेंस यूज करना पड़ेगा कि वो इमेज को कहां बना दे बेटा, थोड़ा सा पहले बना दे। अगला, electron concentration in N type, इसने बोला semiconductor is same as the hole concentration. इसने बोला कि एक एन टाइप है में concentration of electron equal to P type में कंसंट्रेशन ऑफ होल क्या है बेटा? सेम, यानी N E equal to N H है। कहने की बात तो ये इस पे कोई एक्सटर्नल फील्ड लगाया तो कंपेयर कीजिए करंट क्या होगा। बेटा देखो आपने ट्रांजिस्टर पढ़ा होगा, मैं आपको बताऊं, ट्रांजिस्टर में दो तरह के होते हैं, एनपीएन और एक होता है पीएनपी, पता होगा ऐसा। फिर भी आप जब भी एप्लीकेशन पढ़ते हो तो आप एनपीएन ट्रांजिस्टर ही पढ़ते हो। प्रैक्टिकली जो यूज करने वाले ट्रांजिस्टर कौन से, एनपीएन। क्यों बेटा? क्योंकि मोबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मेजोरिटी में कौन है इसके अंदर, इलेक्ट्रॉन। इसमें मेजोरिटी में कौन है, होल्स। तो मेजोरिटी इलेक्ट्रॉन की क्या होती है, मोबिलिटी इलेक्ट्रॉन की क्या होती है बेटा, ज्यादा। तो बेटा मोबिलिटी इलेक्ट्रॉन की जो होती है ना वो ग्रेटर होती है मोबिलिटी ऑफ होल से, इसलिए करंट किसमें ज्यादा होगी बेटा हमारी, इलेक्ट्रॉन वाले में, एन टाइप में। Next question, full wave rectifier. ये हुआ बेटा रेक्टिफायर फुल वेव हमारा, कि भाई ये इनपुट था हमारा, इसकी जो भी फ्रीक्वेंसी नहीं पता मुझे, ये हमारा हाफ वेव जो, सॉरी फुल वेव बोला ना, फुल वेव, तो वो क्या करेगा बेटा, ऐसे ये एक दो तीन चार इस तरह से बनता गया। इसकी एक फ्रीक्वेंसी है, मान लो एक हर्ट्ज है, इसके कितने साइकिल हो गए बेटा, दो। तो फुल वेव के लिए कितनी हो जाएगी हमारी, हंड्रेड हर्ट्ज। अगर यही सवाल हाफ वेव का आता तो हाफ वेव के लिए फ्रीक्वेंसी क्या रहती, जितनी है उतनी, पचास है तो पचास ही रहती बेटा। तो ये हमारा बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर। सिक्सटीन में है कि ये प्लेट दी गई है बेटा इस तरीके से, तो हम क्या करेंगे, इनको करने का तरीका देखना, इसको जीरो मान लिया, इसको we volt मान लो ऐसा, ये तो एक ही हुई, ये एक ही हुई, इस वाले को x मान लो तो ये भी x हो जाएगा बेटा जी, इसको y मानोगे तो ये भी y हो जाएगा। सभी से कैपेसिटर बन गए, ये जीरो वोल्ट बना दो, ये v volt बना दो, बीच में कहीं x बना दो, बीच में कहीं y बना दो। हाँ देखो बेटा, शुरुआत करो ऊपर से कर लेते हैं नीचे से, y और जीरो के बीच एक कैपेसिटर बन गया बेटा, ये कैपेसिटर। फिर देखो y और जीरो के बाद जीरो और x के बीच बन गया बेटा, जीरो और x के बीच एक कैपेसिटर बना दिया लो। फिर देखो बेटा x और y के बीच बन गया, ये लो बना दिया साहब। फिर देखो बेटा y और v के बीच, y और v के बीच एक कैपेसिटर बना दिया, ये लो बेटा जी। फिर देखो बेटा v और x के बीच, ये लो। ध्यान से देखा जाए तो क्या ये व्हीट स्टोन ब्रिज बना हुआ है बेटा? देखो ये वाला बीच वाला कैपेसिटर इस तरीके से होगा, तो ये व्हीट स्टोन बन गया, तो x into C into C, C into C बराबर, तो बैलेंस हट गया ये हमारा। यानी आप इसको इस तरीके से डिनोट कर सकते थे बेटा, ये लो, ये एक्स वाई हुआ, यहां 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 यहां, तो ये बेकार। तो सी और सी कितना हो गया, सीरीज में सी और सी सी बाई टू, सीरीज में सी और C C by two, C by two और सी बाई टू कितना हो गया, सी इक्विवेलेंट हो गया किसी एक कैपेसिटर के बराबर। और एक कैपेसिटर का कैपेसिटेंस क्या लिखा जाएगा, A epsilon naught by D. तो हमारा आंसर आ गया पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर कैपेसिटर का सवाल है। क्या बोला गया बेटा अपन को, ब्रेक डाउन वोल्टेज। पहले एक सोच, यहां पर मैक्सिमम कितना लगा सकते हो दोनों पे, दोनों पैरेलल है ना, तो मैक्सिमम इसके बराबर ही हो सकता है। इस वाले के बराबर अगर लगा देंगे उसके प्राण निकल जाएंगे, क्यों फूट जाएगा ये तो ब्रेक डाउन हो जाएगा। तो इस वाले पे, इस वाले भाग पर, ये तो सिक्स सी का है, इस वाले भाग पर जो थ्री सी बन गया इक्विवेलेंट, अरे दो और एक कितना हो गया इक्विवेलेंट, तीन सी हो गया। इस पे कितना लगा सकते हो, वी। सोच, इस पे अगर वी लगा देता है तो इस पे वी से ज्यादा लगेगा, क्योंकि कैपेसिटेंस क्या है हमारा कम हुआ, जिसका कैपेसिटेंस कम है उसका वोल्टेज ज्यादा। अब बेटा इस पे वी से ज्यादा तो हो ही नहीं सकता ना, तो हमने बोल दिया we dash लिख देते हैं इसके लिए, तो we proportional होएगा वन अपॉन सी। यहां से मैंने बोल दिया कि V dash upon V equal to three C by six C, तो काट दिया कितना आया जीरो पॉइंट पांच, तो we dash का वैल्यू कितना आया जीरो पॉइंट पांच सी, पांच वी। बेटा यहां का वोल्टेज V है, यहां का जीरो पॉइंट पांच है, तो यहां का कितना आएगा एक पॉइंट पांच वोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है हमारा पोटेंशियोमीटर का। एक सर्किट है जिसमें बताया गया आपको E1 का वैल्यू ज्यादा है E2 से, तो बेटा इसकी लेंथ जो आएगी बैलेंस लेंथ वो ज्यादा आएगी बैलेंस लेंथ इससे। पहली बात तो सोचा मैंने सही। Null point is at C जब galvanometer is connected to E। बेटा इससे जब जोड़ा गया है तो ये हमारी लेंथ आई L1। इसने बोला कि अगर गैल्वेनोमीटर को E2 से जोड़ दोगे तो बेटा E2 का वैल्यू तो कम है ना यार, E2 कम हुआ तो उसकी लेंथ भी क्या हो जाएगी कम, तो C किधर आ जाएगा A की तरफ, तो C move towards left to, to the left of the C, C के इधर की तरफ आएगा, बैलेंस इसके इधर आएगा लेफ्ट। अगला question, there are two electric bulbs of 40 volt and 100 volt, which one will be bright when first connected in series and parallel. बेटा सीरीज और पैरेलल दोनों में उल्टा ऑर्डर होता है, कैसे बताता हूं आपको मैं। मान लो पहले मैं सीरीज की बात कर लिया, ये बल्ब ए है, ये बल्ब बी है, ये 40 वोट है, ये 100 वोट है। जब सीरीज की बात करूंगा बेटा ध्यान से देख, रेटेड पावर से हम लोग क्या निकालेंगे, रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस ज्यादा होगा रेजिस्टेंस बी से, पावर कम है, कहां से निकाला, R equal to V square by P से, रेटेड पावर से ये निकाल लिया। अब बेटा इसका रेजिस्टेंस ज्यादा इसका कम हुआ, क्या दोनों में जाने वाली करंट तो सेम ही होगी? जो पावर यूज्ड होगा is the brightness order, ये क्या होगा बेटा, ब्राइटनेस का ऑर्डर होगा। तो पावर यूज तो इस आई के अकॉर्डिंग निकाली जाएगी सीरीज में बेटा, तो पावर यूज्ड प्रोपोर्शनल हो जाएगी equal to I square R लिख देता हूं, आई कॉमन है, जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा उसका पावर यूज भी ज्यादा, तो पावर यूज्ड किसका ज्यादा आएगा, ए का, पावर यूज्ड बी से। तो ब्राइटर कौन सा आएगा, brighter A is than brighter B, A ज्यादा चमकेगा बी से। अब रटने का तरीका, अगर सीरीज में दो तीन चार बल्ब लगाए हैं तो कम पावर वाला, कम रेटेड पावर वाला बल्ब ज्यादा चमकता है, क्योंकि कम रेटेड वाले पावर में यूज पावर ज्यादा होती है, तो ये हमारा चमकेगा। और पैरेलल में जिसकी पावर ज्यादा होगी वही ज्यादा चमकता है। तो हमने कह दिया 40 वोट तो सीरीज में ज्यादा चमकेगा, 100 वोट पैरेलल में ज्यादा चमकेगा। Next question, water rises to a height of 2 centimetre in capillary. बेटा ये हमारा कैपिलरी का सवाल है, कितना सेंटीमीटर ऊपर आया बेटा, ये 2 सेंटीमीटर आया। इसमें ट्यूब is tilt, ये लो बेटा, इस ट्यूब को हमने क्या कर दिया बेटा, मोड़ दिया, कितने डिग्री पर, 60 डिग्री फ्रॉम वर्टिकल, तो हॉरिजॉन्टल से कितना हो गया, 30। तो बेटा ये हाइट 20 है, तो वर्टिकल हाइट तो अभी भी कितनी, सॉरी 2 थी तो अभी भी कितनी होनी चाहिए, 2। तो आपको अब की बार जो निकालना है वो ये वाली लेंथ निकालनी है। ये लो बस खत्म कहानी। क्या करोगे बेटा, मैं ऐसा लिख देता हूं, sine thirty equal to perpendicular upon hypotenuse, तो एल का वैल्यू कितना आ गया, 4 सेंटीमीटर। तो ये हमारे पास करेक्ट आंसर है 1। तो बेटा ये हमारा, आ, DANGAL06 का पेपर हुआ। Thank you.